श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको भगवान गणेश जी का उपाय बता रहा हूँ। हर बुधवार यह उपाय आप करेंगे तो शीघ्र ही आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाएगी। पुत्र, धन, नौकरी, शादी, हर मनोकामना भगवान गणेश जी पूरी करेंगे। साधारण सा उपाय है, बहुत ही प्रभावशाली और चमत्कारी उपाय है। अगर आप ये करते हैं तो शीघ्र ही भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा और शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। इस उपाय को करने के लिए हरी मूंग, हरी घास, दो लड्डू, एक घी का दीपक और लौंग, यह सामान आपको चाहिएगा। सुबह स्नान आदि करने के बाद में यह सारा सामान लेकर के भगवान गणेश जी के सामने आपको जाना है। भगवान गणेश जी से अपनी मनोकामना बोलनी है और एक सफ़ेद कागज़ पर, सफ़ेद कागज़ पर अपनी मनोकामना लिखकर के या भोजपत्र पर मनोकामना लिख करके भगवान गणेश जी के सामने आपको रख देना है। उसके बाद में जब आप गणेश जी के सामने रख दें, उसके बाद में आप शुद्ध देसी घी का दीपक जला में हरी मूंग भगवान के सामने रख दें, हरी घास भगवान को अर्पण करें, दो लड्डू उनके सामने रख दें और लड्डू के ऊपर ही दो लौंग रख दें। उसके बाद में आप भगवान जी के सामने हाथ जोड़ के अपना निवेदन करें और वहीं बैठ कर के आपको गणेश जी के सामने ही दो माला गणेश मंत्र का जाप करना है। इस मंत्र का जाप करने से आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाएगी। मंत्र मैंने लास्ट में दिया हुआ है। यह बड़ा चमत्कारी और प्रभावशाली मंत्र है। प्रत्येक विघ्न दूर हो जाते हैं, हर मनोकामना पूरी हो जाती है, जो पूरी लगन और श्रद्धा के साथ में इस मंत्र का जाप किया जाए। मंत्र आप लिख करके रख लें और ज़्यादातर लोगों को यह मंत्र याद भी होगा। बहुत ही साधारण सा मंत्र है और मंत्र जप पढ़ने के बाद में आप भगवान को नमस्कार करने के बाद में फिर शाम के समय आप एक पान, मीठा पान भगवान को अर्पण करके आए, या उसी समय भी आप अर्पण कर सकते हैं। उस पान को आप प्रसाद के रूप में वापस ले लें, हर परेशानी का निवारण हो जाएगा आपका। मंत्र इस प्रकार से है। श्री गणेशाय नमः। ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा। बहुत ही प्रभावशाली उपाय आप जरूर करें, आपकी मनोकामना पूरी हो।